दोस्तों आज मैं करने वाला हूँ कम्प्लीट वाकराण रिव्यू टाटा अल्ट रोज एक्षम वेरियंट की और जिसके लिए मैं आया हूँ सागर मोटर विच इस लोकेट नियर दिर्सा गारडन मैट्रो शेशन और मैं यहां मिलाओं मिस्टर गुरुविंदर जी से जिनक नंबर मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्ष में दे दूँगा आप वहां से चेक आउट कर सकते हैं और इस से रिलेटेट सारी जानकारी आपको देने वाला हूँ बने रहे मेरे साथ वीडियो के अंतर तक और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आ रहे हो तो प्लीज पैरिजन एसेसरीच आपसे साजा करते हैं तो चले दोस्तों बिदा किसी देरे के स्टार्ट करते हैं यह है दोस्तों टाटा मोटर की प्रीमियम हैजबेक अल्टरोज का एकसेम वेरेंट और अगर हम पैट्रोल वेरेंट की प्राइसिंग की बात करें तो 6.15 लैक दिली जाते हैं वहीं इसकी और पाइस है 8.82 लैक और कंपनी टाटा अल्टरोज में ओफर कर रही है तू येर्स और 75,000 किलोमेटर की स्टेंडर वारंटी जिसे आप बात में एक्सिटेंड भी करवा सकते हैं और टाटा अल्टरोज एवलेवल है 5 डिफरेंट कलर्स में कि तो यहां पर दिया गया है है हैलोजन हैट लैम हाई बीम लो बीम एंटरन इंडिकेटर की कॉमिनेशन और भूत ही सांदर यहां पर हने कॉम ग्रिल प्यानो ब्लैक पनिस में टाटा का लोगो एक बार अच्छे से चेक आउट कर लेजीगा यहां पर दिया गया है क्रोम जैसे कि यहां पर आप देख सकते हो दोस्तों नीचे फॉग लैम हाउसिंग में यहां पर फॉग लैम मिसिंग है दोस्तों एक्सम वेरिंट टाटा अल्ट्रोस की और नीचे हम अगर नज़र डाले तो यहां पर ब्लैक कलर में एर डैम और बहुती सांदर फिनिसिंग यहा यहां पर 16 इंच के स्टील वील आपको प्रॉबाइट किया गया एक्सम वेरेंट में और वील साइज है 195 55R 16 और इसके अलावा फेंडर पर ही आपको यहां पर दिया गया है टोन इंडिकेटर और वार्बियम के अगर हम बात करें तो यहां पर प्यानो ब्लैक फिनिस में वार लाइन आपको पूरी तरो ब्लैक आउट किया गया है और इसमें इंटेग्रेटिट स्पोईलर और दोनों और आपको यहां पर स्पेट दीगी है प्यानो ब्लैक पिनिस में इसके अलावा रियर प्रफाइल में आपको मिल जाते हैं डॉप में हाई माउंटेट स्टॉप ल 23 mm, wheelbase 2501 mm, ground clearance 165 mm, wood space 345 liter and fuel tank दी गई है 37 liters और टेल डैंप यहां पर पियानो ब्लैक फिनिस में दी गए है दोस्तों और इसके रियर में अल्ट्रोस की बैजिंग उपर डाटा का लोगो यहां पर रिवर्स पाकिंग कैमरा मिसिंग है दोस्तों XM वेरिंट में एक बार अच् पाकिंग सेंसर्स प्रोबाइट किये गए है और ठीक नीचे ब्लैक कलर में स्क्रिट प्लेट दोनों और रिफ्लेक्टर्स प्रोबाइट किये गए है और टाटा अल्ट्रोस में दिया गया है BS6 कंप्लाइंट 1.2 लीटर 3 सिलेंडर पैट्रोल इंजन जो की 84 PSP की पावर 6000 और इसके लावास में दिया गया है BS6 कंप्लाइंट 1.5 लीटर 4 सिलेंडर टीजल इंजन जो की 100 PSP की पावर 5500 आर्पेंपे और ट्रांस्मिशन के अगर हम बात करें तो दोनों ही इंजन आप्शन में आपको मिल जाते हैं 5-speed manual ट्रांस्मिशन जहां तक ब्रेक की बात करें तो front में disc and rear में drum brake दी गई है और suspension की अगर हम बात करें तो front में magferson strut with coil spring and rear में twist beam with coil spring दी गई है चलिए बात करते हैं इंटीडियर की तो हमेशा की तरह front door से start करते हैं यहां पे एक बार अच्छे से check out कर लेजिगा dual tone में दी गई है और यहां पे आपको कोई भी fabric inserts नहीं मि JBL के speaker यहां पे provide किया गया है, tweeter भी provide किया गया है, one liter का water holder थोड़ी सी जगह और internet के अगर हम बात करें तो यहां पे fabric appolstory आपको provide किया गया है, काफी comfortable seat style support का भी अच्छे कासी है और यहां पे XM variant में आपको height adjustable seats नहीं मिलते हैं दोस्तों और इसके अलावा हम बात करते हैं, headrest की तो यहां पे height adjustable headrest provide की गया है, जो कि एक plus point है और आपको यहां पे close look दिखा देता हूँ दोस्तों, dashboard layout की तो काफी premium रहने वाला है, XM variant की dashboard दोस्तों एक बार अच्छे से check out का लेजेगा, dry tone में दिया गया है और यहां पे आप देख सकते हैं दोस्तों, flat bottom steering wheel जो की 3s को tilt table रहने वाली है, और यहां कोई भी आपको control बटन नहीं दिये गए हैं, left side and right side और अगर हम बात करते हैं, instrument cluster की तो कुछ इस तरों का interface रहने वाला है दोस्तों, अच्छे से check out कर लेजेगा इसमें right side speedometer, left side आपको आपे meter analog में दिया गया है, इसमें digital नहीं दिया गया है, भी इसमें M.I.D. जिसमें driver assist related सारी information आपको यहाँ पे मिलते हैं दोस्तों, चलिए बात करते हैं, center console की तो दोस्तों, यहाँ पे आप चेक आउट कर लेजेगा, यहाँ पे storage दीगे, two cup holder और drone garnishing में यहाँ पे handbrake दीगी है, थोड़ी सी जगह, coin रखने की दोस्तों, और उसके अलावा यहाँ पे, यहाँ पे eco mode जरूर दीगे दोस्तों, यह सारे variants में standard है, और five speed manual transmission यहाँ पे provide किया गया है, पियानो black police में, और उसके आगे storage और वेल पोर का charger, aux and USB port यहाँ पे जरूर दिया गया है दोस्तों, और अगर हम इसके अलावा बात करते ह है, climate control की, तो यहाँ पे आपको XM variant में मिल जाते है, manual climate control, एक बार अच्छे से check out कर लेजेगा, उसके ओपर आपको यहाँ पे media control मिल जाते हैं, दोस्तों, और सबसे important यहाँ पे आप देख सकते हैं, और इसमें दिया गया है 3.5 इंच का floating important system, जो की touch panel में नहीं है, और support करता है, radio FM, bluetooth connectivity, aux and USB को, और lower variant में इस तरहों का floating important system मुझे काफी पसंद आया, दोस्तों, आपका क्या कहना है, इस बारे में नीचे comment section में जरूर बताएगा दोस्तों, और floating important system के ठीक नीचे आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, इस events जो की piano blackness में दिया गया है, बीच में hazard light भी यहा तक practicality की बात करें, तो left side globe box की बात कर लेते हैं, यहाँ पे आपको push button दिया गया है, और यहाँ भी आप देख सकते हैं कितनी बड़ी globe box और इस XM variant में आपको यहाँ पे tablet tray या laptop tray नहीं मिलते हैं दोस्तों, जो की missing है, काफी ज़्यादा spacious है यह दोस्तों, go passenger side कोई भी vanity mirror प् जैसे कि आप यहाँ पे देख पारे हो, और voice recognition के लिए यहाँ पे speaker की जगह दी गई है, और अगर हम बात करें, driver side की, तो कोई भी vanity mirror यहाँ भी प्रोवाइड नहीं किया गया है, ticket holder यहाँ पे जरूर प्रोवाइड किया गया है, और IRBM आपको normal यहाँ पे दिया गया है, और इसके लावा, A pillar के दोनों और प्रोवाइड किया गया है, twitter जो कि एक खास किसम की design में दिया गया है, जो कि मुझे काफी पसंद आये दोस्तों, और dashboard के अगर हम बात करें, तो hard plastic यहाँ पे यूज किया है, ambient light यहाँ पे missing है दोस्तों, XM variant में, जो कि top in variant में ही आपको प्रो चक आउट कर लिजेगा, पूरी 90 डिग्री यहाँ पे open हो जाती है, टाटर अल्ट्रो के सारे doors और यहाँ पे dual tone में दिया गया है, और close look दिखा देता हूँ दोस्तों, यहाँ पे दिया गया है, power handle के control, fabric inserts इस वाले variant में नहीं मिलते है, twitter और नीचे speaker, 1 लिटर का बोटर करते हैं, headrest की, तो यहाँ पे integrated headrest आपको मिलने वाले है, XM variant में, और यहाँ पे कोई भी armrest आपको नहीं provide किया गया है, XM variant में, दोस्तों, अच्छे से check out कर लिजेगा, और अगर हम बात करते हैं, इसके legroom, headroom की, तो यहाँ पे आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है दोस्तों, चले दोस्तों, एक बार अंदर बैट के देखते हैं, और कैसा इसका thigh support और cabin comfort है, आपको दिखा देता हूँ, और इसके dashboard का layout भी दिखा देता हूँ, दोस्तों, अंदर यहाँ पे, आप अगर rear seat से, अगर front की ओर देखे, तो dashboard का layout कुछ इस तरों का दिखता है, द cabin का look है, काफी premium look दे रहा है दोस्तों, काफी up market feel हो रहा है, चले बात करते हैं, इसके thigh support की और इसमें leg room की तो काफी जबरदस रहने वाला है दोस्तों, और head room की बात करें, तो वो भी आपको कोई भी दिक्कत नहीं होना ला है, big thumbs up for head room and leg room, चले दोस्तों बात करते हैं, boot की तो यहाँ पे logo की ठीक नीचे एक button है, जिसे push करके, इसके boot lid open हो जाता है, और इसमें total 345 liter का boot space दिया गया है, और XM variant में भी आपको parcel tray उपलफ दिक्राया गया है दोस्तों, जो कि एक plus point है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, XM variant में कोई भी boot lamp provide नहीं किया गया दो जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, और अगर हम बात करते हैं spare wheel की, तो just इसके underneath आपको spare wheel भी provide किया गया है, और उससे related tools भी एक बार अच्छे से check out कर लिजेगा दोस्तों, और चले बंद करते हैं boot gate को, और उपर आपको यहाँ पे grab handle दी गया है, जिसे आप grab करके boot gate को बंद भी कर सकते हैं दोस्तों, चले दोस्तों बात करते हैं Tata Ultros में मिलने वाले safety features की, तो इसमें दिया गया है, डियोल airbag, ABSVDPD, reverse parking sensors, seat belt reminder, driver side end, co passenger side, engine immobilizer, anti-thep device, front impact beam, side impact beam, जैसे safety features standard दिये गया हैं, यह थी दोस्तों, complete walk around review, Tata Ultros, action variant की आपको कैसी लेगी, नीचे comment section में जरूर बताएगा दोस्तों, और एक like तो बनता है, दोस्तों, चैनल को subscribe के बगार बिलकुल मच जएगा, क्योंकि मैं अपने चैनल पे रोजाना यूही, automobile sector से जड़ी, news, reviews, test drives, walk around, comparison, accessories आप से साजा करत रहता हूं, तो चले दोस्तों, आज के लिए वक्स इतना ही, बिलते एक नए वीडियो पे, तब तक के लिए thank you, धन्यबाद, जैहिन